मैं शुभम, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। ये मेरे पास Redmi Note 7 Pro device, काफ़ी दिनों से इसमें MIUI 12 का अपडेट रोल आउट हो रहा था, लेकिन फाइनली आज सभी यूजर के लिए MIUI 12 का अपडेट रोल आउट कर दिया गया है। तो अपने अपडेट ऐप में चेक कर लीजिए, आपको भी अपडेट मिल चुका होगा। स्टेबल अपडेट सात सौ एम बी का, बाईस एम बी का अपडेट है, तो इसमें बहुत सारे फीचर देखने को मिलते हैं। तो मैं सारे फीचर को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। हालांकि मैंने पहले वीडियो बनाई थी, लेकिन उसमें बहुत सारे फीचर मैंने मिस कर दिए थे, तो आज की वीडियो में सारे फीचर आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो आज की काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाले है, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिए, क्योंकि आपको MIUI 12 के सारे इंटरेस्टिंग फीचर और हिडन फीचर के बारे में पता लग जाएगा। उससे पहले आपको एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, चैनल पर नहीं है, पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आप वीडियो को देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, सब्सक्राइब बनता है यार, साथ साथ बेल के आइकन को प्रेस करना ही बनता है। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। 500 लाइक का टारगेट रखते हैं, उम्मीद करते हैं आप बहुत जल्दी पूरा कर देंगे। तो सबसे पहले मैं आपको सेटिंग में जाके दिखाता हूँ मैं कौन सा वर्जन यूज़ कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं MIUI 12 मेरे फ़ोन के अंदर इंस्टॉल है, MIUI 12.0.1.0। आपको इस प्रकार का आपका न्यू लेआउट आपको देखने को मिलेगा। एंड्रॉयड वर्जन 10 देखने को मिलता है। एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच की बात की जाए तो यहाँ पे आपको अगस्त का देखने को मिलता है, 1 अगस्त का, थोड़ा पुराना है लेकिन अभी आने वाले अपडेट में इससे भी इंक्रीज कर दिया जाएगा। ऑल स्पेक्स आपको यहाँ से देखने को मिलेंगे और वहीं पे आपको एक छोटा मोटा चेंजेस देखने को मिलेगा। देख सकते हैं स्टोरेज का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। अब देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरीके से पानी की तरह हो चुका है। अब देख सकते हैं इसको मैं राइट की साइड सेक करूँगा तो ये देख सकते हैं स्टोरेज आपका इस साइड चल जाएगा, राइट साइड लेफ्ट करेंगे तो लेफ्ट साइड चल जाएगा। और यहाँ पे स्टोरेज का लेआउट भी आपको पूरा चेंज कर दिया गया। लेकिन MIUI 12 आने के बाद यहाँ पे जैसे कि स्टोरेज में आके आपको क्लियर कैश का ऑप्शन देखने को मिलता था, वो अब रिमूव कर दिया गया। उसको आपको एक्टिव लॉन्चर से अब अनेबल करना पड़ता है। तो ये थोड़ी बहुत मुझे बुरी बात लगी। नेक्स्ट फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो मिलता है आपको फाइल मैनेजर में। मान लीजिए देख सकते हैं कोई भी आपको फ़ोटो शेयर करनी है तो यहाँ पे देखते हैं सेंड पे जाता हूँ और यहाँ पे देखते हैं एक प्राइवेसी प्रोटेक्शन का ऑप्शन देखने को मिलता है। इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे शेयर विदाउट लोकेशन, इसको ऑफ करके रखेंगे तो आप कोई भी लोकेशन नहीं जाएंगी। बाय डिफ़ॉल्ट ये आपका ऑन होगा, मैंने पहले ऑफ कर दिया था। तो आप इसे ऑफ करके रखिए जिससे आपको कोई भी लोकेशन नहीं जाएगी। आपकी, आपकी फ़ोटो किस लोकेशन से क्लिक की गई थी, कौन से डिवाइस मॉडल से एक फ़ोटो क्लिक की गई है, तो ये इन्फॉर्मेशन आपको उसको शेयर नहीं करना, तो इसे ऑफ कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट फीचर जो कि मोस्ट अवेटेड फीचर है MIUI 12 का लोग, क्योंकि यहाँ पे आपको कंट्रोल सेंटर एक देखने को मिलता है। देखते हैं अभी मेरे फ़ोन में अनेबल नहीं है, उसे अनेबल करने के लिए आपको MIUI 12 update के अंदर डिस्प्ले के अंदर जाने के बाद आपको जाना होगा control centre and notification set के अंदर, और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यूज न्यू कंट्रोल सेंटर। अब इसे मैं अनेबल करता हूँ तो यहाँ पे मेरा कंट्रोल सेंटर अनेबल हो जाएगा। लेकिन दिखने में तो काफ़ी ज़्यादा औसम है, बहुत बढ़िया लग रहा है। यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं, काफ़ी सारे इसमें ऐप लगा सकते हैं। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है इस कंट्रोल सेंटर में, क्योंकि आपका जो भी नेट यूज करते हैं यहाँ पे वो दिखाएगा नहीं कि आपने दिन में कितने नेट यूज किया। तो ये एक दिक्कत है। फ्यूचर में आने वाले अपडेट में इस यहाँ पे डाटा यूज का ऑप्शन भी आ जाएगा, लेकिन फिलहाल के लिए अभी के लिए नहीं है।
यहाँ पे बैटरी इंडिकेटर पर जाएंगे तो यहाँ पे आपको न्यू लेआउट आपको देखने को मिल जाता है। और कुछ फीचर की बात करूँ तो वो सिम कार्ड में जाएंगे तो यहाँ पे देखते हैं पूरे के पूरे सेटिंग आपकी कलरफुल देखने को मिलेगी, देखने में काफ़ी औसम है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पे ब्लूटूथ के साथ किसी भी डिवाइस को कनेक्ट करते हैं तो एक कनेक्ट करने के बाद एक एनिमेशन आता है, वो एक चेंज किया गया है। जब आप कनेक्ट करेंगे तो अब I think आपको पता लग जाएगा, सेम टू सेम वैसा वाईफाई में भी आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट फीचर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है लॉक स्क्रीन के अंदर। लॉक स्क्रीन में जाता हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं आपको लॉक स्क्रीन क्लॉक फॉर्मेट का ऑप्शन देखने को मिला है। पहले यहाँ पे तीन ही ऑप्शन थे और यहाँ पे लॉक स्क्रीन का मैसेज वाला ऑप्शन था वो नहीं था, वो और कहीं था। अब इसी के अंदर कर दिया गया, कोई भी मैसेज सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको चार देखने को मिलते हैं क्लॉक फॉर्मेट, जो कि अब अच्छी बात है कि आप पहले तीन थे, अब एक एक्स्ट्रा ऐड कर दिया गया। और कुछ फीचर की बात करूँ तो वो आपको मिलता है डिस्प्ले के अंदर। जी हाँ, डिस्प्ले में जाता हूँ तो यहाँ पे आपको देखते हैं, आपको कलर के अंदर देखते हैं एक नया इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। देखते हैं आप देखने में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है, तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। देखते हैं कलर आप चेंज करेंगे तो अब एक न्यू आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। और कुछ फीचर की बात करूँ तो यहाँ पे भी, यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर मोस्ट अवेटेड फीचर है एक डार्क मोड का। जी हाँ, डार्क मोड पहले भी था लेकिन अब डार्क मोड 2.0 आ चुका है। इसमें फीचर क्या देखते हैं, adjust wallpaper to dark mode. इसे एनेबल करने के बाद आपका वॉलपेपर भी देख सकते हैं थोड़ा मोटा डार्क हो चुका है और ये काफ़ी ज़्यादा औसम फीचर है, आपके वॉलपेपर को भी थोड़ा मोटा डार्क कर देता है। बाकी चीज़ें तो डार्क होती है, अब MIUI 12 आने के बाद और भी अच्छा डार्क हो रहा है। देखते हैं ब्लैक आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे डिस्प्ले में जाएंगे और यहाँ पे डार्क मोड में और भी फीचर ऐड किए गए, जैसे शेड्यूल पहले ही था, लेकिन यहाँ पे देखते हैं एडजस्ट कॉन्ट्रास्ट ऑटोमेटिक ये आपके डार्क मोड को करेगा ये। और इंडिविजुअल ऐप में क्या है, जो ऐप डार्क मोड सपोर्ट नहीं करती, मतलब थर्ड पार्टी ऐप पे भी डार्क मोड आप यूज कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है, डार्क मोड 2.0 अब आ चुका है, नेक्स्ट लेवल का डार्क मोड आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे मैं इसकी अंतुतु स्कोर की बात करूँ तो मैंने चेक किया हुआ है, तो वो आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे अंतुतु स्कोर पे जाता हूँ तो यहाँ पे देखते हैं आपको देखने को मिलता है एक लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ सैंतालीस आपको एक अंतुतु स्कोर देखने को मिल जाता है MIUI 12 update के बाद, जो कि पहले थोड़ा मेरे ख्याल से डाउनग्रेड भी है, बाकी थोड़ा मोटा चेंज होता रहता है। अब अभी मैं वापस चेक करूँगा थोड़ा बढ़ जाएगा या घट जाएगा, ऐसा थोड़ा मोटा तो होता रहता है। पिछली बार शायद तक वह एक लाख सत्तर हज़ार के आसपास आया था। और मैं कुछ बात करूँ साउंड एंड वाइब्रेशन में, तो यहाँ पे थोड़े आइकन्स वाइकन्स बोल्ड कर दिए गए हैं, जो कि पहले नहीं था, अब यहाँ पे थोड़े बोल्ड कर दिए गए हैं। और कुछ फीचर की बात करूँ तो यहाँ पे होम स्क्रीन में यहाँ पे आपको ग्लोबल आइकन एनिमेशन का ऑप्शन देखने को मिल चुका है। फाइनली ऐप ड्रॉवर आपको ऑफिशियली देख तरीके से देखने को मिल चुका है। अगर आपको नहीं मिला तो आपके फ़ोन में ऐप ड्रॉवर आ चुका होगा। तो MIUI 12 आने के बाद आपको ऐप ड्रॉवर की सपोर्ट भी देखने को मिल जाती है। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में जाएंगे तो यहाँ पे पूरा का पूरा आइकन्स चेंज हो चुका है, देखते हैं डब्बे डब्बे बन चुके हैं। और यहाँ पे फेस लॉक पे जाएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे भी आपको पूरा पूरा चेंज देखने को मिलेगा। मतलब मान लो थ्री डी या फोर डी फेस डाटा आपको देखने को मिल जाता है। देख सकते हैं काफ़ी न्यू इंटरफेस देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, देख सकते हैं, और काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पे भी इसे चीज़ चेंज कर दिया गया है। और फीचर की बात करूँ तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, नया ऑप्शन देखते हैं प्राइवेसी प्रोटेक्शन का। इस पे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे काफ़ी सारे प्राइवेसी प्रोटेक्शन के ऑप्शन देंगे। हाई रिस्क की परमिशन पे यहाँ पे आपको नो नोफी करेगा, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। मतलब प्राइवेसी प्रोटेक्शन को लेकर यहाँ पे बहुत कुछ चेंजेस किए गए। और यहाँ पे अपडेट के अंदर आपको मी ब्राउज़र रिमूव देखने को मिलेगा और एम आई वीडियो भी रिमूव कर दिया गया, क्योंकि वो चाइना से रिमूव, चाइना की एप्लीकेशन थी उसे इंडिया में बैन कर दी गई थी, इसलिए उस ऐप को रिमूव कर दिया गया। साथ में क्लीन मास्टर में आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे डेफिनेशन का भी ऑप्शन उड़ा दिया गया है, मतलब क्लीन मास्टर आपको नहीं देखने को मिलता इस MIUI 12 update के बाद। और यहाँ पे आपका M E browser M I video भी नहीं देखने को मिलता, हालांकि कई यूजर्स को वो देखने को मिलेगा, तो आप उसे रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप अनइंस्टॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और कुछ फीचर की बात करूँ तो यहाँ पे कैमरा एप्लीकेशन पूरा का पूरा चेंज कर दिया गया, लेकिन कैमरा का लैग नहीं जा सकता अभी भी, लेकिन आई कैमरा एप्लीकेशन भी पूरा का पूरा चेंज कर दिया गया था। प्रो वीडियो ये सारा कुछ ऑप्शन देखने को मिलते हैं, लेकिन न्यू इंटरफेस के साथ आपको देखने को मिल जाते हैं। लेकिन इसमें फीचर भी ऐड किए गए, वो भी आपको मैं बताता हूँ। जैसे ही आप इसके अंदर सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पे जाते हैं, यहाँ पे कस्टमाइजेशन का ऑप्शन देखने को मिलता है। कस्टमाइजेशन में जाएंगे तो यहाँ पे फ्रेम लेआउट अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे देखते हैं कैमरा मोड्स में देखते हैं, मैं मान लीजिए मोर पे पैनल पे क्लिक करता हूँ तो एक शॉर्टकट ऐड हो जाएगा, देखते हैं यहाँ पे दिखा भी रहा है। अब मैं बैक जाता हूँ, मेरे फ़ोन कैमरे के अंदर एक शॉर्टकट ऐड हो चुका है, देखते हैं वन हंड्रेड यहाँ पे एक शॉर्टकट आ चुका है, इसको स्वाइप करता हूँ तो यहाँ पे ये आ चुका है। अब मैंने एक फीचर बताया था अभी कैमरे के अंदर फ्रेम मोड्स के अंदर आप काफ़ी सारे फीचर ऐड कर सकते हैं, वो वहाँ से भी ऐड कर सकते हैं और यहाँ से भी कर सकते हैं। नाइट मोड आपको करना है यहाँ पे सिलेक्ट, तो यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे और भी शॉर्टकट्स ऐड कर सकते हैं। और फीचर की बात करूँ तो यहाँ पे और भी देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे कस्टमाइजेशन में जाते हैं और यहाँ पे कलर्स भी चेंज कर सकते हैं, येलो ब्लू सारा कुछ यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मतलब काफ़ी अच्छा इंटरफेस दिया यार MIUI 12 update आने के बाद, और काफ़ी ज़्यादा झकास फीचर आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको साउंड भी चेंज कर सकते हैं, मान लीजिए कोई भी आपको साउंड रखना है, इमेज किस साउंड के साथ क्लिक होनी चाहिए, जिसको भी आपको साउंड पसंद आते हैं यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। हालांकि मैं कैमरा के ट्रिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियो लेके आने वाला हूँ, MIUI 12 camera tips and tricks वाली ऐसे कुछ टाइटल दूंगा वीडियो का, तो वो वीडियो मैं बहुत जल्दी लेके आने वाला हूँ, उस वीडियो का भी आप वेट कर लीजिएगा। और कुछ फीचर की बात करूँ तो वो मिलता है आपको सेटिंग में। सेटिंग में जैसे जाएंगे और स्पेशल फीचर में जाएंगे तो इसमें बहुत सारे आपको ऑप्शन देखने को मिलेंगे। सबसे पहले हम गेम टर्बो में देख लेते हैं कुछ चेंज हुआ है या नहीं हुआ। तो गेम टर्बो का इंटरफेस तो वैसे ही देखने को मिलता है। सेटिंग में जाते हैं तो मेरे ख्याल से एक अनइंस्टॉल गेम का ऑप्शन ऐड कर दिया गया, देखते हैं इस अपडेट के आने के बाद। तो ये कुछ एक छोटा मोटा चेंज किया गया है।
और कुछ तो आपको यहाँ पे चेंज नहीं देखने को मिलता, तो आपको यही कुछ गेम टूल में देखने को मिलता है। और यहाँ पे वीडियो टूल बॉक्स का ऑप्शन तो देखने को मिलता है, लेकिन पहले भी था, लेकिन इसके अंदर वीडियो टूल बॉक्स की मज़ेदार बात ये है, देखते हैं मैंने वीडियो गैलरी के अंदर ऐप के अंदर अपडेट कर अप्लाई कर रखा है गैलरी के अंदर। अब मैं गैलरी एप्लीकेशन को जाता हूँ और यहाँ पे स्वाइप करता हूँ, जैसे कि सर मैंने यहाँ पे यहाँ पे देखते हैं बहुत सारे आपको ऑप्शन देखने को मिलता है, बहुत सारे ऐप आप मल्टीपल टाइम में यूज़ कर सकते हैं। एक टाइम के अंदर 3 से 4 एप्लीकेशन आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। पहले आपको 4 से 5 एप्लीकेशन देखने को मिलते थे, लेकिन MIUI 12 आने के बाद बहुत सारे के सारे एप्लीकेशन इसके अंदर ऐड कर दिए गए, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो मतलब वीडियो टूल बॉक्स को भी काफ़ी नेक्स्ट लेवल तक ले जाया गया है। यहाँ पे स्पेशल फीचर में जाते हैं तो यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे आपको गाइड भी कर सकता है अगर आपको यूज़ नहीं करना आता, नहीं तो मैं बताता हूँ कैसे यूज़ करना है। मान लीजिए मैं इस पे जाता हूँ तो यहाँ पे देखते हैं आपको ये सपोर्ट नहीं करता, लेकिन जो सपोर्ट करता है यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन आ जाता। देख सकते हैं। अब मैं यहाँ पे यहाँ पे दिखाऊंगा और फ्लोटिंग विंडो पे जाता हूँ, यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे दिखाएगा कौन से ऐप देखते हैं फ्लोटिंग विंडो में यूज कर सकता हूँ। देखिए छोटी सी विंडो में यूज़ कर सकता हूँ, अदर काम भी कर सकता हूँ, इसे छोटा बड़ा भी कर सकता हूँ, इसे ऊपर से एग्जिट भी कर सकता हूँ, इसे साइड में भी रख सकता हूँ। तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। इसके साइज़ को रिसाइज भी कर सकते हैं और यहाँ पे आपको साइड में रखना है तो आपको साइड में भी रख सकते हैं, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। फ्लोटिंग विंडो को और भी तरीके से यूज़ किया जा सकता है। एक तो आप वहाँ से तो आप कर ही सकते थे, लेकिन अब देखते हैं टास्क मैनेजर में जाता हूँ और यहाँ पे मान लीजिए मैंने ये ऐप्स यूज़ किया और यहाँ पे जाता हूँ तो फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन आ जाएगा जो ऐप सपोर्ट करती है, तो ऐसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको शॉर्टकट भी देखने को मिलेगा, I think floating window का, देखते लेते हैं इसमें है कि नहीं। तो मैंने ऐड कर लिया फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन। मान लीजिए मैं इस ऐप को यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ फ्लोटिंग विंडो में, वैसे कहाँ पे गया भाई फ्लोटिंग विंडो, ये रहा फ्लोटिंग विंडो पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा बगी आपको देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो भी आप फ्लोटिंग विंडो में यूज़ कर सकते हैं। तो ये भी कुछ एक इंटरेस्टिंग फीचर आपको देखने को मिलता है। और कुछ फीचर की बात करूँ, स्पेशल फीचर में आपको सेकंड स्पेस में भी थोड़ा मोटे चेंजेस किए गए हैं, देखते हैं न्यू इंटरफेस देखने को मिलता है। और यहाँ पे आपको लाइट मोड का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। देखते हैं लाइट मोड पे जाता हूँ और जैसे कि इस पर क्लिक करता हूँ तो सारे के टेक्स्ट आइकन सारे एक बारी में बड़े हो जाएंगे। जैसे फ़ॉन्ट को तो एक बारी बड़ा करोगे, आइकन्स को एक बार बड़ा करोगे, लेकिन इस सेटिंग से आप फ़ॉन्ट से लेके सारी चीज़ें आपकी एक बारी में बड़ी हो जाएगी। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर आपको देखने को मिल जाता है। इसे मैं ऑफ कर देता हूँ एक बारी। और फीचर की बात करूँ तो यहाँ पे आप जाते हैं सेटिंग में और स्पेशल फीचर में जाएंगे और यहाँ पे एक टैब प्लस का ऑप्शन देखने, जो कि फ़िलहाल के लिए अभी वर्क नहीं कर रहा। हालांकि इसे इनेबल करना पड़ता है, कई डिवाइस में वर्क कर रहा था, लेकिन इस डिवाइस में मैंने इनेबल किया तो वर्क नहीं कर रहा। तो इसके बारे में अब डिटेल में वीडियो आने वाली है ट्रिक्स एंड टिप्स वाले में, तो वो वीडियो आप जरूर से ज़रूर चेक कर लीजिएगा। लेकिन टैब प्लस का फीचर आपको नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन हमने इसे इनेबल किया लेकिन अभी ठीक तरीके से वर्क नहीं कर रहा, तो मैंने सोचा आपको बता दिया जाए। बाद में हम इस पर अगर ये वर्क करने लगेगा तो इस पर वीडियो भी लेके आएंगे।
और कुछ फीचर की बात करूँ तो यहाँ पे सिक्योरिटी में जाएंगे। सिक्योरिटी में जाने के बाद यहाँ पे आपको देखते बैटरी एंड परफॉर्मेंस में जाते हैं तो यहाँ पे आपको अल्ट्रा बैटरी सर्वर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिससे आपको ओके करेंगे तो यहाँ पे कैलकुलेट करके बताएगा अपने फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं, ये सारा कुछ आपको बताएगा। यहाँ पे आप कुछ ज़्यादा ऐप्स यूज़ नहीं कर पाएंगे, यहाँ पे को काफ़ी सारे ऐप ऐप ऐड यूज़ कर सकते हैं। मतलब आप बैटरी लो हो तो इस मोड का आप यूज़ कर सकते हैं अल्ट्रा बैटरी सर्वर का। तो ये जो कि काफ़ी अच्छी बात है कि पहले बैटरी सर्वर था, लेकिन अब अल्ट्रा बैटरी सर्वर को भी इसके अंदर ऐड कर दिया गया, जिसमें आपकी बैटरी कम कंज्यूम होएगी और काफ़ी लंबे समय तक अपने फ़ोन को यूज़ कर पाएंगे। और फीचर की बात करूँ तो यहाँ पे मैं सेटिंग में जाता हूँ और यहाँ पे जाता हूँ अपने एडिशनल सेटिंग में। जैसे कि एंड्रॉयड 10 के अंदर जैसे कि कई यूजर्स को अनेबल करना पड़ता था अल्फा लॉन्चर से नेविगेशन बार को, जो कि देख सकते हैं मैं यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन MIUI 12 आने के बाद ये आपको इसके अंदर मतलब इन द देखने को मिलता है, मतलब इंस्टॉल देखने को मिलता है ऑलरेडी ये फीचर देखते हैं। हाँ, full hide full screen indicator. अब इसके अंदर देखते हैं बिना बैक जाए मैं किसी भी ऐप पे स्विच हो सकता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको टच करना पड़ेगा और बिना बैक जाए एक ऐप से दूसरे ऐप पे स्विच हो सकते हैं। थोड़ा लैगी है लेकिन बिना ऐप उसके अंदर जा सकते हैं। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। और कुछ फीचर की बात करूँ तो मैं इसमें जो कि I think आपको गैलरी एप्लीकेशन में देखने को मिल जाएगी। जैसे गैलरी एप्लीकेशन में जाएंगे, मान लीजिए इस फोटो को मैं एडिट करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे आपको मान लीजिए मैं चलता हूँ वाटर मार्क में, यहाँ पे आपको स्केच का भी सिग्नेचर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे बात करें हम स्काई के अंदर काफ़ी सारे इसके अंदर इफेक्ट ऐड कर दिए गए, नाइट डायनेमिक, यहाँ पे बहुत सारे आप स्काई चेंज कर सकते हैं, लेकिन आप में नेट होना चाहिए तो इसे आप डाउनलोड करके अपने स्काई को चेंज कर सकते हैं, स्काई वाले फोटो को ओनली फॉर, ठीक है। तो ये कुछ आपको गैलरी एप्लीकेशन में भी फीचर देखने को मिल जाते हैं। हालांकि इसमें और भी सारे फीचर, बहुत सारे फीचर देखने को मिलते हैं। उसकी एक ट्रिप्स एंड टिप्स वाली MIUI 12 की वीडियो आने वाली है, जिसमें सारे tips and tips MIUI 12 की मैं बताने वाला हूँ। तो उस वीडियो को आप जरूर से जरूर वेट कर लीजिएगा। MIUI 12 update में आपको बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिप्स देखने को मिल जाते हैं और बहुत सारे एक्टिव लॉन्चर से हम Hideen Feature को अनेबल करने वाले हैं, मतलब बहुत सारे टिप्स एंड टिप्स वाले वीडियो आने वाली है, तो वो भी फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे। हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जैसे आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे हम कोई भी न्यू वीडियो डालेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी और टिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियो आएगी तो वो आप जरूर से जरूर वॉच कर लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये सारे फीचर आपको पता लग चुके होंगे। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि उसके पास भी Redmi Note 7 Pro होगा तो उसको पता लग जाएगा कि सारे फीचर क्या देखने को मिलते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, take care and good bye.